सो गाइज़ अभी भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे NEET का पेपर होगा वापस नहीं होगा। अभी भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में चल रहा है ये। ठीक है, अब paper leak हुआ है ये बात तो जग जाहिर है, ठीक है, ये तो सबको पता चल चुकी है, पूरे कंट्री में बात फैल रही है। थोड़े टाइम पहले ट्विटर पे भी ट्रेंड कर रही थी, अभी भी कर रही हो तो मुझे पता नहीं, मैंने देखा नहीं है, पर हाँ थोड़े टाइम पहले कर रही थी। स्टूडेंट्स में तो इतना अग्रेशन हो चुका है और यार होना भी चाहिए ऑब्वियसली। देखो सच में यदि मैं भी अपना पर्सनल ओपिनियन बताऊँ तो सुन के भी इतना बुरा लगता है क्योंकि हमें पता है यार इतनी मेहनत लगती है और फिर बाद में मतलब घिस घिस के हम दो साल मेहनत करते हैं और लास्ट में ये पता चलता है कि भाई सब paper ही लीक हो गया, है ना। तो बुरा तो लगता है यार, है ना। बट अभी बात करते हैं कि वापस होगा या नहीं और neet2021 वापस reconduct होगा या नहीं। तो <clears throat> देखो इसमें सबसे पहले तो जो जिनका भी केस आया था उनको सबसे पहले पकड़ लिया था, है ना। और जो भी जयपुर या सीकर के आसपास केस हुआ था राजस्थान में, जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ, तो उन लोगों को पकड़ लिया था, ठीक है। और उस टाइम पे ये पता लग गया था कि हाँ पर्टिकुलर सेंटर पे ही हुई है जो भी लीक का केस हुआ है। और दूसरी चीज़ उस टाइम तक, ठीक है, NTA की तरफ से कोई ऑफिशियल अपडेट भी नहीं आई थी। ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग चीज़ थी, ठीक है। इतना बड़ा, इतनी बड़ी चीज़ चल रही है सारी कंट्री में, इनफैक्ट न्यूज़ चैनल्स पे आ चुकी है, है ना। ऑफिशियल न्यूज़ चैनल्स के आप पेजेस देखोगे, लाइक जी न्यूज़ के पेज पे आ गई थी और न्यूज़ 18 इंडिया के पेज पे आ गई थी। और उस टाइम तक NTA के ऑफिशियल, NTA की तरफ से ऑफिशियल कोई स्टेटमेंट ही नहीं आ रही थी। तो ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग चीज़ रहती है obviously, because they should be responsible. तो जो भी ये केस हुआ था उसके बाद इन्होंने काफ़ी सारे लिंक इस्टेब्लिश कर लिए थे और ऐसे ऐसे नाम सामने आए थे जो इनफैक्ट उनको मतलब सोच के, जिनके बारे में सुन के भी अजीब लगता है। फॉर एग्जांपल KGMS का नाम आया था कि KGMS से भी लोग इन्वॉल्व हैं। और अभी जो पता चला था थोड़ी, मतलब अभी आज सुबह की बात है शायद कि मतलब कल तक तो ऐसा था कि ये उन चीज़ थी कि जयपुर के मतलब उस रीजन में और उस सेंटर में कन्फाइंड था, बट आज सुबह जो मैंने सुना और मतलब जो भी पढ़ा न्यूज़पेपर्स वगैरह में कि इसमें बाकी स्टेट्स भी इन्वॉल्व हैं, not only Rajasthan, इसके अलावा हरियाणा, यूपी, बिहार के स्टेट्स भी इन्वॉल्व हैं, मतलब काफ़ी वाइड लेवल पे हुई है। और इसी बीच अब फाइनल स्टेटमेंट ज़रूर आई थी जो अपने NTA के डीजी हैं डॉक्टर विनीत जोशी, उन्होंने एक स्टेटमेंट क्या कही है, आ, बहुत ही अजीब सी चीज़ है वो, आपको भी सुन के हंसी आएगी। आ, उन्होंने कहा है कि ये पे, इस पेपर को लीक ना माना जाए क्योंकि ये सिर्फ एक स्टूडेंट के लिए, एक छात्रा के लिए <laughs> हुआ है। अब इस पर तो देखो मैं तो क्या ही कहूँ, पर ये मेरे हिसाब से तो काफ़ी लसन स्टेटमेंट है, because जहाँ तक मैंने पढ़ा था कि काफ़ी लार्ज स्केल पे पता चल चुका है इसका, ठीक है। uh, बाकी जो डीजी कह रहे हैं कि ठीक है, उन्होंने तो साफ साफ मना कर दिया है कि पेपर को लीक ही ना माना जाए। वो तो ऐसे कह रहे हैं लीक ही ना मानो, एक स्टूडेंट के लिए हुआ है तो उसको हम अरेस्ट कर लेंगे, बाकी सब चलने दो जैसे चल रहा है। बट ऑब्वियसली ये बात सही नहीं है, है ना। और दूसरी चीज़ वो ये कह रहे हैं कि हम उन्होंने जो डीजी ने कहा है कि हम इसकी जांच कर रहे हैं, जो हर सब लोग यही कहते हैं, ठीक है। बट यदि इसमें और भी कुछ पता चलता है कि और मतलब कंफर्म हो जाता है कि बाकी सेंटर्स पे भी हुई है, लार्ज स्केल पे हुई है, तो फिर चांसेस बन सकते हैं कि NEET वापस हो, ठीक है। अभी तो कुछ कह नहीं सकते ऐसा। और अभी की यदि प्रेजेंट टाइम की बात की जाए तो सच्चाई ये है कि बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस हैं इस चीज़ के होने के। बाकी यदि ऐसी कोई भी अपडेट आएगी तो I will definitely inform you. Update से एक और चीज़ याद आई, NTA का फ़ेज़ टू का रजिस्ट्रेशन आ चुका है। फ़ेज़ टू में काफ़ी लोग ये पूछ रहे हैं कि भाई साहब फ़ेज़ टू का मतलब क्या है, रिकंडक्ट। देखो फ़ेज़ टू और रिकंडक्ट ये तो जिनको मैं मिक्स मत करो, ये बिल्कुल अलग चीज़ें हैं, ठीक है। फ़ेज़ टू का मतलब ये मत समझो NEET फ़ेज़ टू की वापस से एग्जाम हो रही है, बिल्कुल नहीं है, ठीक है। NEET फ़ेज़ टू का ये क्या आपने फॉर्म भरा था शायद, अब तभी आपने देख लिया होगा, कुछ स्टूडेंट्स नहीं देख पाए हों तो इसलिए वो पूछ रहे थे। एक्चुअली है क्या, NEET फ़ेज़ टू में आपने जितने भी वो डॉक्यूमेंट्स वगैरह जमा कराए हैं और जितने भी आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने दी है उसको बस ये वेरीफाई करेंगे, रीचेकिंग करेंगे, तो वही आपको करना है। उसका फॉर्म आ चुका है, ऑफिशियल वेबसाइट पे आप NTA के जाओगे तो आपको मिल जाएगा उसका फ़ेज़ टू का, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। सो उसमें ज़्यादा देरी ना करें, देरी करने से तो क्या ही मतलब है, जाके कर दो, सिंपल सी प्रोसेस है। और किसी को कुछ यस हाँ प्रॉब्लम लगे तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और रही बात कट ऑफ की, तो वो हम डेफिनेटली कैटेगरी वाइज डिस्कस करेंगे, category wise all India quota के लिए और स्टेट कोटा के लिए दोनों। बाकी आप भी कुछ आपको लगता है कि मुझे इंक्लूड करना चाहिए तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बता दें। तब तक के लिए stay tune to the channel. आप चाहे तो नीचे सब्सक्राइब वाला लाल बटन होगा, उसको दबा दबा के ग्रे कर दो यार, ठीक है। और and press the bell icon to up, get updated to my latest videos. Uh, till then, tada, bye bye, see you.